दिमाग को ट्रेन करना होगा सोचने के लिए। तो इस नंबर में एक और 11 फैक्टर होना चाहिए, एक और 11 फैक्टर होना चाहिए। 33 तो आएगा नहीं, तो सिर्फ एक ही संभावना है, रटे रटाए फॉर्मूला से सवाल नहीं होने वाला। इसकी वैल्यूज अगर आप देखोगे तो इसकी वैल्यूज यहां पे लिखी हुई हैं। कौन सी परफेक्ट स्क्वायर दिख रही है मेरे को? मेरे को तो सिर्फ एक ही परफेक्ट स्क्वायर दिख रही है। अगर आप ये सीख गए, बुद्धि का विकास होगा। ओलंपियाड्स के प्रॉब्लम अगर आप सोल्व करना चाहते हो तो आपको critical thinking डेवलप करनी होगी, आपको दिमाग को ट्रेन करना होगा सोचने के लिए। ये सोचना सीखे। हमेशा ओलंपियाड्स में जब भी प्रॉब्लम दिए जाते हैं तो एक सिचुएशन दी जाती है आपको, एक नई सिचुएशन दी जाती है आपको। उस सिचुएशन में आंसर तक पहुंचने के लिए आपको अपनी ही एक अप्रोच वहां पे बनानी पड़ती है। अगर आप गिवन सिचुएशन से जो चीज पूछी है वहां तक जाना चाहते हो तो आपको एक अप्रोच कंस्ट्रक्ट करनी होगी। रटे रटाए फॉर्मूला से सवाल नहीं होने वाला। इसलिए सोचना सीखें, critical thinking को डेवलप करना सीखें। यहां पे ये सवाल आप देख रहे हो, इस सवाल ने कई लोगों को चकमा देते हुए देखा है, मुझे लगा आप तक जरूर पहुंच जाना चाहिए। यहां पे आप देखिए एक 4 डिजिट का नंबर है, ये देखिए ये एक 4 डिजिट नंबर है और ये 4 डिजिट नंबर कुछ इस प्रकार से है कि यहां पे ये दोनों डिजिट बराबर हैं, ये दोनों डिजिट बराबर हैं, है ना, और ये 4 डिजिट नंबर आपका स्क्वायर है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर है, परफेक्ट स्क्वायर नंबर है। आपसे पूछा गया है बताइए ये किस नंबर का परफेक्ट स्क्वायर है। आपसे पूछा गया है कि बताइए किस नंबर का परफेक्ट स्क्वायर है। अगर आप नंबर बता देंगे कि नंबर क्या होगा तो यह भी बता देंगे कि किस नंबर का परफेक्ट स्क्वायर है, यह भी बता देंगे कि किस नंबर का परफेक्ट स्क्वायर है। आपको जरूर ट्राई करना चाहिए क्वेश्चन। अपनी कॉपी पेन उठाएं, इस सवाल को ट्राई करें। सच में आप मैथ्स भक्त हो, अगर आप मैथ्स की पूजा करते हो, मैथ्स सीखना चाहते हो, यार इस नंबर को जरूर ट्राई करें। आप चाहे क्लास 8वीं में हो, 9वीं में हो, 10वीं में, 11वीं, 12वीं और maths लवर हो, चाहे 12वीं पास भी क्यों ना हो, इस सवाल को आप जरूर ट्राई करें। मजा आएगा, सीखने को बहुत कुछ मिलेगा और आपके बेसिक कॉन्सेप्ट में कितनी ताकत होती है ये बात आपको ये सवाल सिखा के जाएगा। आइए मैं सॉल्व करता हूं, लेकिन मेरा सोल्यूशन तभी देखिएगा जब आप अटेम्प्ट ले लें। यहां पे लेफ्ट हैंड साइड में जो कहानी है ए ए बी बी, अब ये पहला डिजिट है, दूसरा है, थर्ड है, फोर्थ है। मुझे बताओ ऐसा लिख सकते हैं ना अपन, B plus ten B plus one hundred A plus one thousand A. Yes sir लिख सकते हैं सर, प्लेस वैल्यू थ्योरम है सर, ठीक है। अब इंटरेस्टिंगली यहां पे भी ए है, यहां पे भी ए है, इन दोनों को क्लब करके 1100 ए भी लिख सकते हैं और इन दोनों को क्लब करके 11 बी भी लिखा जा सकता है। यही यहां पे एक बड़ी इंटरेस्टिंग बात है।
आप यहाँ पे इन दोनों में से देखोगे, दोनों में से देखोगे तो 11 कॉमन आ जाएगा। जब 11 कॉमन लेंगे यहाँ पे तो ये हो गया मेरा 100a प्लस मेरा हो गया b। यहां पे अब जो स्टेटमेंट मैं पास करूंगा आप ध्यान से सुनना, मजेदार बातें अब यहां से चालू हो रही हैं। मैं आपको कह रहा हूं अगर ये नंबर एक परफेक्ट स्क्वायर है और इस नंबर में 11 एक फैक्टर है तो इस नंबर में एक और 11 फैक्टर होना चाहिए, एक और 11 फैक्टर होना चाहिए, 100% एक और 11 फैक्टर होना चाहिए। यहां पे इसके अंदर must have one more factor that is 11, must have, this must be divisible by 11, तभी तो फैक्टर होगा। ये 11 से डिविजिबल होना चाहिए, क्यों? क्योंकि एक और 11 निकलेगा तभी तो 11 स्क्वायर, प्राइम नंबर है ये, प्राइम फैक्टर इसके होंगे, तो इसके प्राइम फैक्टर यहां पे हो रहे हैं तो स्क्वायर की फॉर्म में होने चाहिए, है ना, मस्ट बी डिविजिबल बाय 11। ये 11 से डिविजिबल है तो यहां पे अपने कमेंट कर सकते हैं, प्यारा सा कमेंट कर सकते हैं। क्या कमेंट करेंगे देखिए जरा, ये जो 100a है इसको लिखा मैंने 99a प्लस ए, तो यहां पे कमेंट मैं ये कर सकता हूं कि ये 11 से डिविजिबल तभी होगा जब ये मेरी चीज 11 से डिविजिबल हो, a प्लस बी, है ना, a प्लस बी 11 से डिविजिबल हो, क्योंकि ये तो 11 से डिविजिबल हो ही रहा है, है ना। तो यहां से कमेंट मैंने ये कर दिया कि मेरे दोस्त a प्लस बी जो है वो 11 से डिविजिबल होना चाहिए, और a प्लस बी में a और b जो हैं, यहां पे देखिए डिजिट्स हैं, a और b डिजिट्स हैं मेरे, a और b की जो वैल्यूज हैं, a और b की यहां पे जो वैल्यूज हैं, a और b की यहां पे जो वैल्यूज हैं वो 0 से 9 तक की संभव है मेरे दोस्त। A और b की वैल्यूज तो 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 इनमें से ही संभव है, और a प्लस बी 11 से डिविजिबल भी है, तो 11 से डिविजिबल या तो 11 हो गया, 22 होगा, इनमें से दो नंबर का जो 22 तो आएगा नहीं, 33 तो आएगा नहीं, तो सिर्फ एक ही संभावना है कि a प्लस बी 11 हो, a प्लस बी मस्ट बी 11। तो यहां पे सबसे पहला कंक्लूजन निकाल दिया कि a प्लस बी का जोड़ 11 होना चाहिए। ये a और b कुछ इस तरीके से होने चाहिए कि a प्लस बी मेरा 11 होना चाहिए। ये बात क्लियर होगी, कंफर्म हो गई। अगर a प्लस बी को मैं 11 ले लूं, देखो यहाँ पे a प्लस बी 11 आ गया, तो मेरा देखो यहाँ पे जो ए ए बी बी नंबर है, है ना, ये आ गया मेरा 11 इंटू, अब a प्लस बी को 11 लोगे आप तो 11 कॉमन आ गया, तो यहाँ पे कितना आ गया 9a, और यहाँ पे कितना आ गया, यहाँ पे 1 आ गया, है ना, ये 11 था ना, 11 कॉमन ले लिया, यहाँ 1 आ गया, 9a आ गया, तो ये तो मेरा 11 स्क्वायर हो गया।
अब इसको भी परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए। ये जो नंबर लिखा है this must be a perfect square, this must be a perfect square, ये मेरा परफेक्ट स्क्वायर होना चाहिए। मेरा nine A plus one perfect square होना चाहिए, मेरा nine A plus one perfect square होना चाहिए। ए की वैल्यूज क्या क्या हैं? Zero one two three four five six seven eight nine हो सकती हैं। तो नाइन ए प्लस वन की वैल्यूज क्या होगी? Nine into zero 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 plus one one, nine into one nine, nine plus one ten, nine into two eighteen, eighteen plus one nineteen, ठीक है। तो नाइन की टेबल देखो, ट्वेंटी एट थर्टी सेवन, ये forty six, nine into six चौवन और एक fifty five, nine into sixty three और एक sixty four, seventy two, seventy three, nine into nine eighty one, eighty two, है ना। अब ये क्या होना चाहिए? अभी लिखा था must be a perfect square, अब ये परफेक्ट स्क्वायर भी होना चाहिए। इसकी वैल्यूज अगर आप देखोगे तो इसकी वैल्यूज यहां पे लिखी हुई हैं। कौन सी परफेक्ट स्क्वायर दिख रही है मेरे को? मेरे को तो सिर्फ एक ही परफेक्ट स्क्वायर दिख रही है। तो यहां पे एकदम क्लियर है, हेंस ये बहुत ही क्लियर हो चुका है कि मेरा नाइन ए प्लस वन मेरे दोस्त सिक्सटी फोर होना चाहिए, nine A plus one sixty four होना चाहिए, ए मेरा होना चाहिए sixty four minus one by nine मतलब सेवन होना चाहिए। ए मेरा सेवन मिल गया मेरे को, ए मेरा सेवन मिल गया मेरे को। तो ये जो नंबर है, ये जो नंबर है ए ए बी बी, ये यहाँ पे इलेवन स्क्वायर इंटू ये कितना आ गया सिक्सटी फोर, बोले तो एट स्क्वायर, ठीक है। तो ये हो गया आपका एट्टी एट का स्क्वायर। यहां पे मेरा जो x है वो 88 आ गया, x 88 आ गया, x कितना आ गया 88। A कितना आया है, a मेरा कितना आया है, a मेरा कितना आ गया सेवन आ गया। और a अगर सेवन आ गया, यहां पे अगर a को मैं सेवन रखूंगा तो b कितना आ गया, b आ गया इलेवन माइनस सेवन, कितना आ गया फोर। तो मेरा ये जो नंबर था ये कितना था सेवन सेवन फोर फोर। तो मेरा जो नंबर है, ये चार डिजिट का जो नंबर है इस फॉर्मेट का सेवन सेवन फोर फोर वो नंबर है जो मेरा 88 का स्क्वायर होगा। तो मेरा जो x है यहाँ पे मेरे दोस्त, x है मेरा वो कितना आ गया, वो आ गया 88। तो Find x पूछा था, x मैंने निकाल दिया, 88 आ गया। यहाँ पे देखिए कितने बेसिक्स का इस्तेमाल हुआ है। आप मुझे बताओ मैंने कोई थ्योरम लगाई क्या? मैंने नहीं लगाई। आप बताओ मैंने कोई नया फॉर्मूला लगाया क्या? नहीं लगाया। आप बताओ कोई ऐसी चीज लगाई जो आप नहीं जानते थे? नहीं लगाई। लेकिन ये जो अप्रोच डेवलप की है, जो मैंने सोचा है, जो बुद्धि का इस्तेमाल किया है, यहाँ पे जो लॉजिक का इस्तेमाल हुआ, एक स्टेप से दूसरे स्टेप पे कैसे जाना, ये बातें मुझे पता चली हैं। यही असली mathematics है। अगर आप ये सीख गए, बुद्धि का विकास होगा। Bye bye.